Hello traders, welcome to Trendline stocks. और देखिए आज 22 सितंबर 2020 को मार्केट में मचा हुआ है हाहाकार। पिछले दो दिनों से भारी गिरावट देखने को मिली है ग्लोबल सेल ऑफ के वजह से। यहाँ पर देखिए अमेरिकन जो बाजार हैं उसके अंदर बहुत ज्यादा गिरावट देखी गई है, जिसका एक आ, सीधा इंपैक्ट हमारे भारतीय बाजारों पर भी देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर निफ्टी एंड बीएसई सेंसेक्स बहुत भारी गिरावट पिछले दो दिन से दिखा रहे हैं। और देखिए कोई भी सेक्टर ऐसा नहीं है, कोई भी स्टॉक ऐसा नहीं है जो इनसे बचा ना हो, जिनका नाम आप जानते होंगे, रिनाउंड स्टॉक्स की अगर मैं बात करूं तो, और लार्ज कैप हो या मिड कैप हो, हर तरह के सेक्टर के ऊपर, हर तरह के सेगमेंट के ऊपर बेसिकली यहाँ पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता जा रहा है। और मार्केट का जो ब्रॉडर बेस है वो बियरिश हो चला है और इस वक्त सेल कॉल्स ही दी जा रही हैं हर एक बड़े से बड़े स्टॉक में भी। यहाँ मैं बात करने जा रहा हूँ GMM pfaudler के ऊपर। काफी ज्यादा चर्चा हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं प्रीवियस वीडियोस के अंदर। एक ऐसी कंपनी जो यूनिक प्रोडक्ट्स बनाती है केमिकल एंड फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स के लिए, ग्लास लाइन प्रोडक्ट्स बनाती है ये, जो मात्र एक ऐसी कंपनी है हिंदुस्तान के अंदर जो यही बनाती है और कोई ऐसे प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी दूसरी नहीं है। GMM pfaudler एक गुजरात बेस्ड कंपनी है जिसके अंदर फॉडलर ग्रुप इनकी पेरेंट कंपनी है और जीएमएम एक गुजराती कंपनी है। दोनों के मर्जर से ये कंपनी बनी हुई है। और अभी 20 अगस्त 2020 को पिछले ही महीने खबर आई थी जिसके अंदर देखिए ये चीज कही गई थी कि GMM pfaudler अपने पेरेंट ग्रुप में यानी कि फॉडलर ग्रुप के अंदर कंट्रोलिंग स्टेक परचेज करने जा रही है, कंट्रोलिंग स्टेक एक्वायर करने जा रही है। तो वो एक बहुत बड़ी न्यूज थी जिसकी वजह से हमने काफी अच्छा रुझान भी देखा इन्वेस्टर्स का इस स्टॉक की तरफ। और अगर मैं GMM pfaudler की आपको बात बताऊं तो देखिए ये एक बहुत लेसर नोन शेयर है। इसके बारे में दो महीने से पहले, तीन महीने से पहले कोई ज्यादा जानकारी नहीं रखते थे लोग, लेकिन जिस हिसाब से इसने दो हजार रुपए से लगभग सात हजार रुपए के लेवल अचीव किए हैं पिछले कुछ महीने के अंदर, ये बेसिकली एक चर्चा का विषय बन गया पूरे स्टॉक मार्केट में। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ है अचानक कि इस स्टॉक ने लोअर सर्किट्स लगाने शुरू कर दिए और आज भी स्टॉक मार्केट पे दस परसेंट का लोअर सर्किट इस स्टॉक में लगा है और आने वाले टाइम में ये और भी गिरावट दिखा सकता है। तो बेसिकली वो फायदा है या नुकसान है, क्या सारी डिटेल्स हैं, क्यों ऐसा हो रहा है, वो सारी चीजें इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने जा रहा हूं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जो लोग GMM pfaudler को जानते हैं या इसके अंदर निवेश करना चाहते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो। सबसे पहले एक नोटिफिकेशन दिखाता हूं आपको कल का, यानी कि इक्कीस सितंबर का, जो GMM pfaudler ने कम्युनिकेट किया है बीएसई एंड nse को, जिसके अंदर देखिए आपको ये जानने को पता चल जाएगा कि इस स्टॉक ने इतनी भारी गिरावट क्यों दिखाई है। तो देखिए ये मैं इक्कीस सितंबर का आपको पूरा नोटिफिकेशन दिखा रहा हूं GMM pfaudler के अंदर, और GMM pfaudler इस नोटिफिकेशन के जरिए ये कम्युनिकेट करने जा रही है कि ये लोग अपना एक part of stake sell off करने जा रहे हैं ओएफएस के जरिए, यानी कि ऑफर फॉर सेल के जरिए, जिसकी वजह से देखिए हमने स्टॉक मार्केट के ऊपर गिरावट देखी है इस स्टॉक के अंदर। तो सारी डिटेल आपको बढ़ाता हूं कि देखिए ये लोग लिख रहे हैं कि we hereby notify you that the sellers propose to sell up an aggregate of Twenty five lakh seventy one thousand four hundred and twenty nine equity shares, जिसको बेस सेल शेयर्स भी कहा जाएगा, held by the sellers in the company representing approximately 18%, 17.59% ये जो टोटल स्टेक है इनके पास, उसमें से ये स्टेक बेचने जा रहे हैं of the total issued and paid up equity share capital of the company through OFS, यानी कि offer for sale on second twenty second September 2020, यानी कि आज जो अभी ट्रेडिंग डे चल रहा है वो वहां से शुरू हो रहा है। आज जो है ये फॉर नॉन रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए है सिर्फ, और कल यानी 23 सितंबर को ये रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए होगा। यानी कि अगर आप एक रिटेल इन्वेस्टर हैं तो आप इसके अंदर कल पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यहां से आप इस स्टॉक को खरीद सकते हैं। देखिए इसके आगे क्या लिखा है, with an addition option to additionally sell up fifteen lakh twenty-one thousand six hundred seventy-one equity shares representing approximately 10.41% of the total paid up equity share capital of the company. देखिए अगर ओवर सब्सक्रिप्शन की कंडीशन आती है इन 25 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर, तो यहां पर कंपनी ने एक ऑप्शन और भी रखा है कि अतिरिक्त यानी कि एडिशनली 15 लाख से ज्यादा शेयर और सेल ऑफ कर सकते हैं, जो कि है 10.41%, और इस हिसाब से टोटल जो शेयर सेल ऑफ हो जाएंगे वो हो जाएंगे 28%। तो ये डिपेंड करता है कि यहां पर ओवर सब्सक्रिप्शन होता है या नहीं। अगर होता है तो 28% तक यहां पर पूरी आपको बिकवाली देखी जा सकती है टोटल स्टेक में से सेलर्स की, और अदरवाइज यहां पर आपको जो है 17.59% आपको आती हुई दिखाई देगी ओएफएस के जरिए। तो ये ऑप्शंस इन्होंने रखे हैं। अब देखिए ये सारी की सारी डिटेल्स एंड टेक्निकलिटीज यहां पर दे रखी है, मैं आपको सीधे दिखाता हूं क्या इन्होंने बेस प्राइस रखा है इस चीज के लिए इस ऑफर के अंदर GMM pfaudler का। तो देखिए अभी अगर आप देखें तो GMM pfaudler 6000 रुपए के लेवल से गिरकर नीचे 4000 रुपए तक के लेवल पर आ पहुंचा है और आज 10% का लोअर सर्किट इस स्टॉक ने लगाया है, केवल इसी न्यूज के चलते कि इसके अंदर ओएफएस आ रहा है। और जब भी ओएफएस आता है किसी भी कंपनी का तो वो देखिए करंट मार्केट प्राइस से कुछ डिस्काउंट के ऊपर आपको ऑफर किया जाता है। तो देखिए उसके प्रभाव से इमीडिएट एक सेल ऑफ देखे जा, देखा जाता है मार्केट के अंदर। और ये जो सारी न्यूज आई है ये ऐसे टाइम में आई है जब ग्लोबली मार्केट के अंदर बहुत ही जबरदस्त एक सेल ऑफ देखा जा रहा है इन्वेस्टर्स की तरफ से एंड एफआईआईज डीआईआईज की तरफ से। तो यहां आप देखिए बेसिकली सारी डिटेल्स मैं आपको दिखाता हूं। फ्लोर प्राइस की बात करेंगे तो floor price of the OFS has been fixed at thirty five hundred, three thousand five hundred rupees only per share. The stock exchanges are required to ensure that the floor price is immediately informed to the market. तो 3500 रुपए का यहां पर भाव रखा है ओएफएस के लिए, जो इसके हाई से बहुत ज्यादा कम है।
अगर आप इसके हाई देखेंगे रिसेंट हाई तो वहां से 50% आपको दिखाई देगा। और अगर कल के क्लोजिंग प्राइस से आप देखें तो अप्रोक्सीमेटली 33% डिस्काउंट के ऊपर ये लोग ओएफएस लेके आए हैं। देखिए जनरली इतना ज्यादा डिस्काउंट होता नहीं है जितना डिस्काउंट यहां पर रखा गया है इनके प्रमोटर्स के द्वारा। तो इसकी जो बड़ी वजह है वो यही है जो इन्होंने इतना बड़ा डिस्काउंट यहां पर ऑफर किया है। अगर ये 7 8 10 12% का डिस्काउंट होता तो शायद इतनी गिरावट आपको इस स्टॉक के अंदर ना देखने को मिलती, लेकिन इसके अंदर पैंतीस सौ रुपए का फ्लोर प्राइस एक बहुत बड़ी वजह बना है कि यहां पर आपने बहुत ही जबरदस्त गिरावट देखी है इस स्टॉक के अंदर। आज की कंडीशन आपको nse के ऊपर दिखाता हूं। देखिए gmm pfaudler की क्या कंडीशन है, चार हजार छह सौ बयासी रुपए सत्तर पैसे के ऊपर लास्ट ट्रेडिंग प्राइस दिखा रहा है। इस वक्त बजे हैं बारह बज के बारह मिनट। इसको रिफ्रेश कर लेता हूं। देखिए अभी भी इसके अंदर सर्किट लगा हुआ है, पांच सौ बीस रुपए डाउन है कल के क्लोजिंग प्राइस है जो कि था बावन सौ तीन रुपए का। और लोअर प्राइस बैंड अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्टली लास्ट ट्रेडिंग प्राइस ही दिखाएगा, यानी कि इसके अंदर लगा है लोअर सर्किट। इतने बड़े टिकट साइज के ऊपर 10% का लोअर सर्किट लगना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। छह हजार नौ सौ रुपए के लेवल इसने दिखाए थे 12 अगस्त 2020 को। देखिए मैंने आपको बताया सात हजार रुपए तक के लेवल्स इसके अंदर देखने को मिले थे। तेरह सौ सोलह रुपए का इसका 52 वीक लो है जो पिछले साल 7 अक्टूबर 2019 को इसने लगाया था। सत्रह हजार एक सौ सैंतालीस शेयर यहाँ पे दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पर लग चुका है सर्किट, इसलिए कोई ट्रेडिंग जारी नहीं है, इसलिए डिलीवरी एंड क्वांटिटी ट्रेडेड आपको सेम ही दिखाई दे रही है इस स्टॉक के ऊपर। तो ये सारी देखिए न्यूज है, आपको मैं बता देता हूं जो इनका एक्विजिशन का प्लान है अपने पेरेंट ग्रुप के अंदर, वो भी एक मैटर था यहाँ पर जो चल रहा है, अभी भी उसका एक्विजिशन नहीं हो पाया है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, अगर आप उसके अंदर रिसर्च करेंगे तो आपको डिटेल में पढ़ने को मिलेगा कि किस तरीके से उन्होंने वहां पर एक इंटरनेशनल कंपनी का सेटअप किया है लग्जमबर्ग में, जिसका नाम दिया है जीएमएम इंटरनेशनल। उसके अंदर स्टेक खरीदा जाएगा जीएमएम एंड उसकी सब्सिडरीज के द्वारा, और उसके बाद में फिर वो अपने पेरेंट ग्रुप से स्टेक एक्वायर करेंगे, जो जाके वो एक्विजिशन पूरा होगा। तो ये सारा प्रोसेस है वो एक अलग चल रहा था, और अभी रिसेंटली ओएफएस की जो खबर आई है उसने इस स्टॉक के अंदर मचाई है भारी तबाही। ये है देखिए इंट्राडे चार्ट्स मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं इस स्टॉक का। यहां अगर आप देखेंगे 6900 के ये वो लेवल्स हैं जो इसने अचीव करे थे 12 अगस्त को। ये आप कैंडल वो देखेंगे, हालांकि बियरिश कैंडल थी लेकिन इसने मार्कअप मोड पे वो लेवल्स हासिल किए। उसके बाद थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ, लेकिन अब देखिए ओएफएस की खबर से ये स्टॉक आया है आज यहाँ के ऊपर। यहाँ देखिए कि ये बिल्कुल डोजी कैंडल है, जहां खुला वहीं इसका सर्किट लग गया, इसलिए कोई कैंडल की फॉर्मेशन नहीं हुई है। लेकिन मैं आपको बता दूं इसने 100 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को जस्ट टच कर लिया है, और अगर इसके अंदर सर्किट और बड़ा होता तो ये और भी ज्यादा गिरावट दिखा सकता था। देखिए इस स्टॉक ने 6900 के लेवल से अभी ऑलरेडी 4600 के लेवल्स हासिल कर लिए हैं इस गिरावट में, और ये गिरावट अभी और भी ज्यादा चालू रह सकती है, जारी रह सकती है, क्योंकि ओएफएस प्राइस है इनका पैंतीस सौ रुपए का। देखिए यहां पर प्राइस है पैंतीस सौ रुपए के आसपास का, यानी कि 200 दिन की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। ग्रीन लाइन जो आप देख रहे हैं इसके नीचे इसका प्राइस है पैंतीस सौ रुपए का, जो ऑफर प्राइस उन्होंने फ्लोर प्राइस रखा है। तो इस स्टॉक के अंदर गिरावट आनी बिल्कुल लाजमी है। जैसे कि हमने देखा है एचएएल के अंदर, बीडीएल के अंदर और भी तमाम कंपनीज के अंदर कि ओएफएस प्राइस से ये स्टॉक गिरते जरूर हैं जब भी कंपनी प्रमोटर्स ओएफएस लॉन्च करती है। तो यहाँ पर अभी गिरावट और भी ज्यादा जारी रहेगी। ये तो आपने समझ लिया न्यूज क्या थी, गिरावट क्यों जारी है और कितनी गिरावट हो सकती है, अभी आपको ये भी थोड़ा सा आइडिया मिल गया होगा। अब इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए जिन लोगों ने बेसिकली 6000 या उससे ऊपर के लेवल्स के ऊपर यहाँ पर पोजीशंस बना रखी हैं, और ये स्टॉक मैं आपको बता देता हूं बहुत ही अच्छा स्टॉक था, इसके अंदर कोई कमी नहीं है, अभी भी कोई कमी नहीं है, केवल न्यूज के चलते यहां पर ये इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। और क्या इसके अंदर फ्रेश पोजीशंस बनानी चाहिए अभी नए इन्वेस्टर्स को, क्योंकि ये स्टॉक नीचे आ रहा है, या फिर अभी थोड़ा सा वेट करना चाहिए? तो देखिए मैं आपको एक चीज बता देता हूं, ये स्टॉक बेसिकली जितना नीचे आ रहा है वो एक अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है लॉन्ग टाइम के लिए। अगर आप ट्रेडर हैं तो आप इस स्टॉक से दूर रहिए, लेकिन अगर आपके पास में टाइम देने की कैपेसिटी है, आप अपने टाइम को और थोड़ा सा एनहेंस कर सकते हैं साल डेढ़ साल दो साल का, तो डेफिनेटली इस अपॉर्चुनिटी को भूलिएगा मत, क्योंकि ये टाइम दोबारा लौट के नहीं आएगा। ये स्टॉक अभी इन लेवल से यानी कि 4600 के लेवल्स के ऊपर ये भी ट्रेड हो रहा है, यहां से डेफिनेटली नीचे आएगा। पैंतीस सौ रुपए का ऑफर प्राइस है, कल लास्ट डे है इसके ओएफएस का, लेकिन ओएफएस आने के बाद यानी कि एग्जीक्यूट होने के बावजूद भी पोस्ट डेट्स पे भी स्टॉक्स नीचे की तरफ आते हैं। तो ऐसी उम्मीद, ऐसी एक्सपेक्टेशन हम इससे भी कर सकते हैं कि ये स्टॉक हो सकता है पैंतीस सौ रुपए के लेवल्स को भी छूता हुआ दिखाई दे। तो देखिए वो जो लेवल्स होंगे वो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगा मेरे हिसाब से इस स्टॉक के अंदर पोजीशंस बनाने का, क्योंकि जो स्टॉक के अंदर आप छह हजार साढ़े छह हजार रुपए के लेवल पर भी एंट्री ले रहे थे, कुछ चीज आपने देख के ही लिया होगी, इसके फंडामेंटल्स देख के ही आपने लिए होंगे। और फंडामेंटल्स की बता दूं, प्रोफाइल आपको इसकी बता दूं, वर्किंग प्रोफाइल बहुत ही स्ट्रांग, बहुत ही जबरदस्त और यूनिक प्रोफाइल है, जिस हिसाब से pharmaceutical sector and chemical sector यहां पर ग्रो हो रहे हैं हिंदुस्तान के अंदर। कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का सबसे बड़ा हब हिंदुस्तान बनने वाला है अब चाइना के बाद में। उस हिसाब से अगर आप देखें तो GMM pfaudler बहुत बड़ी कंपनी बनने जा रही है आने वाले टाइम में। इनका जो रेवेन्यू टारगेट्स अगर आप वो भी चेक करेंगे, वो भी आप देखें 2025 तक इन्होंने कितने बड़े रेवेन्यू टारगेट्स दिए हैं अभी की करंट पोजीशन से। तो मैं ये समझता हूं कि आने वाले टाइम में इसके लिए कोई डाउट नहीं होगा, ये ओएफएस के चलते एक इंपैक्ट आया है। इस इंपैक्ट को पॉजिटिवली अगर आप देखते हैं और एक्विजिशंस अपने पोर्टफोलियो में करते हैं इस स्टॉक का, तो उससे अच्छी बात कोई रहने नहीं वाली है। जिन लोगों ने ऊपर लेवल्स के ऊपर यहां पर बना रखी है पोजीशन और अगर उनके पास अभी कैपेसिटी नहीं है इस स्टॉक के अंदर लोअर लेवल से परचेज करने की, तो उनसे मैं यही सलाह करूंगा कि आप अभी होल्ड कीजिए, इसमें बिल्कुल पैनिक में मत आइए, बेचिएगा मत, अदरवाइज आपको लॉस बहुत ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि 50% ये रिड्यूस हो चुका है वहां से। वेट कीजिए, ये स्टॉक वापस से आपको उन्हीं लेवल्स के ऊपर आता हुआ नजर आ सकता है, इतना पोटेंशियल इस स्टॉक के अंदर है। तो क्लियर कट राय है, जिनके पास ऊपर लेवल्स पे पोजीशंस हैं वो होल्ड करें, और जो लोग अभी पोजीशंस बनाना चाह रहे हैं वो डेफिनेटली एक दो दिन का और इंतजार करें, स्टॉक नीचे आएगा तब इसके अंदर पोजीशंस बनाएं, बहुत बड़ी और गोल्डन अपॉर्चुनिटी है as per my analysis, as per my knowledge and study about GMM pfaudler. तो इस वीडियो के अंदर देखिए इतना ही। इस वीडियो को मैं यहीं पे ही वाइंड अप कर रहा हूं। इस वीडियो के अंदर दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर करें। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।